हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्षोग सम्मोहन वैसन मुक्ति तग्य हूँ हमारा अकॉला में होस्पिटल है महाराष्ट में अकॉला में होस्पिटल है जहां मनोरुगन और विसनी लोगों को भरती करके इलाज करते है एक हमारा हॉस्पिटल है जहां मनोरुगन और विसनी लोगों को रिष्टारों के साथ में भरती करते है उनका इलाज करते है और दूसरा हॉस्पिटल है कि जहां रिष्टारों के अलावा मनोरुगन और विसन जो लोग है उनको भरती करते उनका इलाज करते हैं है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अच्छा मैनरे जर कैसा होता है और अच्छा मैनेजर किस तरह 14 मैनेज करता है यह कुछ जानकरि में किताब पढ़ रहा था वनमीनिट मैनेजर यह कैन ब्लेंचर और स्पेंसर जॉस से इनका किताब है तो उन्हें किताब है कि मैनेजर कैसा अच्छा होता है मतलब हमको मैलूम है कि दो प्रकार की मैनेजर होते हैं एक होता है कि ऑट्टो क्रेटिक मैनेजर और एक होता है डेमोक्रेटिक मैनेजर होता कहा है कि ऑट्टो क्रेटिक मैनेजर जो है वो manager company की लिए अच्छा काम करता है वो results produce करता है मगर कर्मचारी लोगों में वो लोग-priये नहीं रहता और दुसरा democratic manager जो है वो कर्मचारियों में बहुत ब्रिये रहता है लोग-priये रहता है मगर company के लिए वो results produce नहीं करता तो दोनों manager problematic है वैसे देखा जाया है तो हमको ऐसा होना कि autocratic और democratic manager का संदुलन कैसा बनाया जाए रहेंगा कि जो रिजर्ट प्रोडूस करेगा कर्मचारी लोगों भी लोग प्रिया रहेगा काम भी अच्छा होंगा कंपणी का भी विकास होंगा और अच्छ रिजर्ट मिलेंगे तो इसमें जो characteristics है वह इस प्रकार की है कि नंबर एक गोल सेटिंग यह manager कर्मचारी लोगों का और कंपणी का गोल एक जैसा होना चाहिए कि इसलिए लोगों को उसमें clarity लाता है और गोल सेट करता है तो गोल से एक दम क्लिर रहे तो क्रमचारी ओंको मालूम हो रहता कि company के गोल्स क्या है है नंबर एक नंबर दो कि कर्म जाने गोल होता है मतलब उद्देश फुल्फिल होता है रिजर्स फुल्फिल होते हैं तो किसा दिखेंगा उसका भी पिक्चर वो तयार करता है कि कर्मचारियों को मालूम रहता है कि गोल फुल्फिल करना मतलब करना क्या है आप गोल्स जो है वह 250 पचास शब्दों में से कम शब्दों में लिखना वो जरूरी है कि हर कर्मेचारी को मालूम है हमारे गोल्स कह है और वह गोल्स वह रिपीटेडली पढ़ते हैं बार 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 पढ़ते हैं और यह होता है कि बार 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 यह उंको बताना पड़ता है कि हमारा जो behavior हो हमारा जो बरताव है वो वो गोल को अनुरूप है कि नहीं है हमारा behavior consistent है क्या है तो करता क्या है कि एक तो goal लिखे हुए goals clear है कर्मचारी उनको मालूम है कि बार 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 गोल्स पढ़के हमको गोल्स कौन से अच्व करना है और हमारा जो बेहवियर है वो बेहवियर अपने गोल्स के मुताबिक consistent है कि अनुरूफ है कि नहीं है तो company के गोल कर्मचारे लोगों को clearly मालूम होते हैं तो यह हो गया goal setting को वह सब को मालूम है company में की goal क्या है नमबर दो आसपेक्ट है वो है praising मतलब तारीफ करना प्रशंसा करना होता है कि प्रश후ंसा यह मैंणेजर रहते जो लोकपर भी रहते हैं और वह दूदुदूर् operatoroni रहते हैं वह पनाते हैं की कर्मचारियों को कि आप को जो है कि आप में करने लिए रॉकaci आप Keep message तो मैंने क्या किया तो मुझे प्रशौंसा मिलेगे नंबर दो प्रशौंसा जो है वह तुरन देना पर आप आज अच्छा काम किया ते एक मिने बाद आप प्रशौंसा देंगे कवा नंबर 3 प्रशंसा काई के लिए दे रहे है वो करमचारी को बताना पड़ता कि मैं प्रशंसा स compilation किया के उसके इम इसके लिए में प्रशंसा प्रशंसा करता है तो कैसा लगा ओंदेमा अच्छा लगा और आप जो काम कर रहे वो बहुत जरूरी है important है, महत्वका है वो उसको feel करवा देना और next है कि भई आप और अच्छा काम करेंगे तो आपकी और अच्छी प्रशनसा होंगे आपको अच्छे rewards मिलेंगे तो in short कर्मचारियों को पहले मालूम रहेंगा कि मैंने कौन सा काम किया तो प्रशनसा होंगी कर्मचारियों को मालूम रहेंगा कि प्रशनसा होने वाली है लोगों को मालूम रहेंगा कि प्रशनसा तुरंद मिलने वाली है और तुरंद प्रशनसा देनी है दूसरा है कि भई अच्छा काम करने के बाद में मुझे कैसा लगा, मुझे कितना अच्छा लगा और आप कितने important हो, आपने जो काम किया वो कितना important है, वो भी उसको बताने का है फिर उसके साथ में प्रशन सा करने के बाद में थोड़ा सा silence में रहने का है थोड़ा momentarily silence ताकि आप उसके साथ में हो प्रशनसा करने वाद में just being with him just उसके साथ में आप है और next उसको encourage करना बढ़ावा देना कि आप ऐसे काम करेंगे तो बहुत अच्छा होंगा और आपको अच्छी प्रशनसा मिलेगी तो पहला हमने देखा गोल सेटिंग सबको मालू है पहला secret नंबर दो जो secret है वो है प्रशनसा करना या तारीफ करना और तीसरा जो है वो है रिप्रिमाण रिप्रिमाण करना मतलब ताने देना या उसको criticize करना या उसके गल्थी बताना जो भी उसने किया हो तो उसमें भी क्या है कि कर्मचारियों को बोलना पड़ा है कि तुमने गलती कौन सी किया तुरंग बताने का है करने के बाद में कौन सी गलती किया जो भी बोलना है वो अकेले में बोलना है सब के सामने बोला तो उसका इंसल्ट हो जाता है तो सब के सामने नहीं बोलना आपको कैसा लगा करमेचारी ने गलती किया तो मुझे कैसा लगा वो भी आपने बोलने का है और ये बोलने के बाद में जस्ट साइलेंस में रहने का है एकदम शानती रखना है कुछ सेकंड के लिए नेक्स्ट उसको हाथ लगा कि उसको बोलना है कि वह बोलना है कि आप मेरे लिए बहुत वैलीवेवल हो आप मेरे लिए बहुत महत्वा क्यों वेक्ति हो आपने जो किया वह गलती हो ठीक है कोई प्राब्लम नहीं है वह गलती है आप गलत इंसान नहीं हो तो वह उसको बोलना और यह बोलना कि भई जो हो गया वो हो गया चलो भी next क्या मुझे का इसा लगा आपने गलती किया तो वह बोलने का है नंबर तीन यह बोलने के बाद में या उसको उसके ओपर मतलब गुसा करना या जो भी आपने उसको बोला कि भई तुन्हें किया गलत किया है ऐसा गलती आप बता रहे है तो उसके बाद में silence में रहना next उसको सफ को आपने गल्टी जा तो कोई problem ने और next अभी जो हो गया वो हो गया अभी क्या संभाव है तो गल्ती भी किया तभी तुरन गल्ती बताने का है और उसको ये महसूस होने ना है कि नहीं, ये मैनेजर है मेरे साथ में है, मैने गल्ती किया तभी गल्ती बता ही जाएंगी, मगर गल्ती के लिए ऐसा नहीं होंगा कि बहुत बड़ी सजा होंगी, और तभी भी ये मैनेजर मेरे साथ में हैं तो अच्छे मेंगा तो एक गल्ति करूं और नहीं करना है जितनी भी गल्ति क्या तो All Mistakes Are Rewarded No Problem नहीं करना है तो जो भी गल्ति के लिए बताने का है उसके साथ में रहने का है साइलेंस में रहने का है उसको बोलना है कि तूने गलती किया मगर तू महत्वक आदमी है और मैं तरी ले खड़ा हूं मैं तरी ले सपोर्ट में हूं जो भी हो गया वो हो गया अभी आगे बढ़ क्या करता है तो इस तरह से यह हम लोगों को हमारे साथ में जो लोग काम कर रह यह खाली होंगे जो काम करते नहीं है और आपको प्राइबले माता है कि इसका क्या करूं मैं इनसे काम कैसा निकालों अगर यह जरूर्ण जो मैंने तरिक की आपको बता है वह अपनाएंगे तो जिरूर आपको इसका फायदा हो आपको अच्छा लागा तो किताब जरूर पढ़िएगा किन ब्लैंचर और स्पेंसर जॉंसन का किताब वन बिनिट मैनेजर आपको भी अच्छा लगा तो ज़रूर शेर करो सब्सक्राइब करो आपके वर्सेप ग्रूप के ऊपर फेस्बूक ग्रूप के ऊपर शेर करो थैंक यू बेरी मच